हुए गुनेश सिंगल के साथ खाता खुलता हुआ गुनेश का एक बिना किसी नुकसान पर। खाता खुलता हुआ एमडी स्पोर्ट्स AMANEPADA का खाता खुलता हुआ गुनेश का। अब स्ट्राइक बायात के बैट्समैन रोशन के पास। दाएँ और बायात की जोड़ी इस वक्त क्रीज पर हम देखते हुए गुनेश और रोशन के रूप में अपने छोर को चेंज कर दिया इस वक्त। अब राइट आर्म राउंड विकेट जाते हुए योगेश बायात के बैट्समैन रोशन के लिए। छोटी गेंद, लेकिन गेंद पड़ने के बाद नीचे बैठ गई थी। गेंद लहराती हुई बलखाती हुई चली गई थी विकेट कीपर के पास। एक बिना किसी नुकसान पर मैंडेटरी पावर प्ले का और चलता हुआ इस बीच योगेश गेंदबाजी करते हुए BBHAWALE टीम की तरफ से पावर प्ले की कमान उनके ऊपर सौंप दी टीम के कैप्टन ने। ड्राइव कर दिया, वी के शक्ल में खेला गेंद मिड ऑफ पर रन आउट का मौका, लेकिन थ्रो ही नहीं किया तो पर गेंद हाथ में लेकर खड़े रहे मिड ऑफ के खिलाड़ी। एक रन इस बीच रोशन भी पूरा करते हुए सिंगल के साथ रोशन का भी खाता खुलता हुआ, एक के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ दो बगैर किसी नुकसान पर एमडी स्पोर्ट्स AMANEPADA। देर रात तक इस वक्त मुकाबला जारी है। AMANEPADA बनाम BBHAWALE। ऑन साइड में खेला गेंद जारी है लॉन्ग ऑन की दिशा पर, कारपेट के सारे बढ़िया फील्डिंग, लेकिन एक से ज्यादा कुछ भी नहीं। अच्छा बैकअप जब तक थ्रो आता हुआ दोनों भी बैट्समैन एक रन पूरा करते हुए लॉन्ग ऑफ से आकर लॉन्ग ऑन की दिशा पर गेंद को उठाया था डीप में। जब तक बैट्समैन गुनेश के पास समय था एक रन पूरा करने का। सिंगल के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ तीन। बाएँ और दाएँ की जोड़ी लगातार फील्डिंग में इस वक्त बदलाव करते हुए टीम के कैप्टन। बॉलर बैक ड्रॉ, हो निशाना चूक गया वहां पर, खतरा हो सकता है और देखना है आउट गुनेश। पहले बच गए, उसके बाद दूसरी मर्तबा थ्रो किया था सीधा विकेट कीपर के पास और आउट होते हुए गुनेश।
अब दो मरतबा नहीं बच सकते। हालांकि पहली मरतबा उनको चांस जरूर मिला था, निशाना चूक गया था, हालांकि गेंदबाज ने हिट किया था लेकिन उसके बाद थ्रो किया विकेट कीपर के पास और क्रीज से काफी दूर थे गुनेश और शकील कुटी के मन में कोई भी दुविधा नहीं थी और उन्होंने आउट कर दिया घोषित गुनेश को। पहला विकेट का पतन होता हुआ तीन की योग पर एमडी स्पोर्ट AMANEPADA का नया बैट्समैन जयेश सामना करते हुए गेंदबाज योगेश का और दी विकेट। ब्लॉक हॉल में गेंद, सवाल पूछा वहां पर, देखना क्या कुछ हुआ है, देखना क्या कुछ हुआ इस गेंद पर। अभी तक कोई भी इशारा नहीं, आप जाके लेग बाई का इशारा था वह गोकुलदास पाटिल सर का। एक्स्ट्रा के मदद के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ चार गुनेश आउट होने के बाद। बहुत खूबसूरत और नफी तुली गेंदबाजी होती हुई, चैनल में गेंदबाजी होती हुई गेंदबाज योगेश के द्वारा। ये देखिए अब अपने रंग में नजर आते हुए अजय गरत। एक ओवर की समाप्ति के बाद भावेश बताते हुए केवल चार रन बने और रनआउट के रूप में विकेट गिरी गुनेश के रूप में। रंग भरा योगेश पाटिल ने, रंग भरा अजय गरत ने और रंग भरा हमारे तीनों भी ऑफिशियल स्कोरर ने। वीआईपी मंच पर हमारे अमने के कुछ डैशिंग लोग इस वक्त मैच को एनालाइज करते हुए। बाउंड्री रो के बाहर इस वक्त सुरेंद्र दलवी, एमडी साहब, सुभाष जाधव, गीतेश दलवी, नवनाथ पाटिल, आनंद जाधव और सारे डैशिंग लोग इस वक्त वीआईपी मंच पर हैं। हालांकि सोशल मीडिया पर बहुत खूबसूरत दिखते हैं और लाइव में बहुत अलग ही दिखते हैं। खेल की शुरुआत करनी अंपायर्स गेंदबाजी के लिए राहुल ओवर नंबर दो में आते हुए। फुल टॉस गेंद उछाल दिया ऑन साइड की दिशा में, लॉन्ग ऑन की दिशा पर बढ़िया फील्डिंग, दूसरे की कोशिश, मौका बन सकता है और तीसरे अंपायर की मांग की पर गोकुल पाटिल सर ने। काफी करीबी मामला है। फुल टॉस गेंद थी, लॉन्ग ऑन की दिशा पर खिला था, गेंद को पूरी तरह से गैदर नहीं कर पाए थे खिलाड़ी, लेकिन दूसरे की कोशिश और देखना अब क्या कुछ हुआ है। डिसीजन इस वक्त पेंडिंग है तीसरे अंपायर के लिए।
इस वक्त हमारी टेक्निकल टीम इस वक्त अपना कार्य पूरा करती हुई। देखिए ऑन फील्ड अंपायर आपका जो डिसीजन है वो आपको बताना है। यस आउट। काफी
दर्शन घेईन मी.
बताते हुए Gokuldas Patil one for the over का भी इशारा आता हुआ। स्कोर आगे बढ़ता हुआ छह एक्स्ट्रा के मदद के साथ। ओवर नंबर दो का खेल चलता हुआ अभी तक बांध के रखा है। जो ओपन करने के लिए आए थे उन्होंने काफी निराश किया है रोशन और गुनेश ने। फिर से उठाने की कोशिश, बीट हुए बैट्समैन, बीट हुए विकेट कीपर, लेकिन कोई भी रन नहीं मिला। छह दो विकेटों के नुकसान पर। इस परिसर में डे और नाइट में पहली मर्तबा इस वक्त नॉकआउट टूर्नामेंट का ऑर्गेनाइज किया है। साथ ही साथ तीसरे अंपायर की सुविधा इस परिसर में पहली मर्तबा हम देख रहे हैं और साथ ही साथ इलेक्ट्रिकल बेल्स, बहुत कुछ चेंजेस इस परिसर में आ चुका है। अब फिर से अच्छी गेंद, स्विंग एंड मिस, गेंद लहराती हुई विकेट कीपर के पास। मानो या पिच पे कोई कॉइन रखा, उस कॉइन पर गेंदबाजी हो रही है। जय बजरंग BBHAWALE के गेंदबाज राहुल द्वारा क्या कमाल की गेंदबाजी होती है भी।
राहुल ओवर दी विकेट मुड़ते हुए फिर से हवा में खेलने की कोशिश, फिर से स्विंग एंड मिस। लगातार गेंदों को गुडलैंड स्पॉट्स पर रख रहे हैं और उसका लाभ उठाते हुए गेंदबाज राहुल। क्या गेंदबाजी हो रही है, बैट्समैन के पैर इस वक्त नहीं चलते हुए, कहीं भी हलचल नहीं थी, फुटवर्क साथ नहीं देता हुआ। छह पर इस वक्त गाड़ी रुक चुकी है, ट्रैफिक जाम हो चुका है स्कोर कार्ड पर। फिर से अच्छी गेंद, गेंद पड़ने के बाद नीचे बैठ गई थी। जो व्हाइट की गाइडलाइन रहती है वो अंपायर इसको बिलोंग करती हुई, उसके करीब से अगर गेंद गुजरती तो फिर वो लाइन अंपायर इसको बिलोंग करती है। कहीं ना कहीं ऑफ स्टंप के बाहर गेंद को किया था गेंदबाज राहुल ने। तीसरी लगातार गेंद डॉट होते हुए राहुल ऑन साइड में मोड़ दिया, दिशा दी, गेंद चली गई शॉर्ट स्क्वायर की दिशा पर, लेकिन इस बीच एक रन पूरा करते हुए दो ओवर की समाप्ति के बाद भावेश बताते हुए सात रन दो विकेटों के नुकसान पर। दो ओवर की समाप्ति के बाद कहीं भी अब पिक्चर में नजर नहीं आती हुई, बैकफुट पर जाती हुई एमडी स्पोर्ट AMANEPADA जय बजरंग BBHAWALE के सामने। गेंदबाजी बहुत नफी तुली हो चुकी है, पूरी तरह से बॉलिंग लाइनअप अब चार्ज होता हुआ। योगेश ने जो स्टार्ट दिया था उसके कदमों के ऊपर कदम रखते हुए गेंदबाज राहुल। तीसरे ओवर के लिए अब गेंदबाजी के लिए विकेश को बुलाया है। देखिए इस टूर्नामेंट में डोंबिवली परिसर की वडवली बी, उसके बाद जय दुर्गा भादवड़ और भिवंडी की दो टीमें ऐसे जो नामचीन गोरसई ए और गोरसई बी, उन टीमों का मैं एक्शन में देखने वाले। साथ ही साथ रानाल टीम जो मेयर कप की छुपा रुस्तम टीम थी, साथ ही साथ कई ऐसी टीमें जिनको हम एक्शन में देखने वाले हैं। विकेश की पहली गेंद और नंबर तीन की और दी विकेट जाते हुए फुल टॉस गेंद ड्राइव कर दिया, गैप में खेला, गेंद जारी है डीप मिड विकेट की दिशा पर, बढ़िया फील्डिंग, लेकिन एक से ज्यादा कुछ भी नहीं। सिंगल के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ अब आठ की योग पर जयेश ने काफी डॉट गेंदे खेली इस मैच में। रोहन ने अभी तक कोई भी गेंद नहीं खेली, पहली मर्तबा सामना करते हुए गेंदबाज विकेश का ओवर नंबर तीन में। मिड ऑन शॉर्ट स्क्वायर की दिशा पर कवर पर एक खिलाड़ी एक पॉइंट पर, बाकी सभी खिलाड़ी इस वक्त आउटफील्ड में नजर आते हैं। हवा में खेल दिया, गेंद के नीचे खिलाड़ी और रोहन आउट, और एक विकेट गिरता हुआ एमडी स्पोर्ट्स सामने पड़ा का रोहन के रूप में।
केवल आठ रन बने, रनों के लिए इस वक्त संघर्ष करती हुई एक एक रन के लिए इस वक्त लड़ाई हो रही है एमडी स्पोर्ट्स अमनेपाड़ा की तरफ से। आठ तीन विकेटों के नुकसान पर नए बैट्समैन संकेत रोहन की जगह लेने के लिए, लेकिन सामना करते हुए बैट्समैन जयेश जो इस वक्त काफी स्ट्रगल करते हुए अब डीप मिड विकेट की दिशा पर एक खिलाड़ी नजर आता हुआ जिसको थोड़ा सा वाइट कर दिया है। विकेश की अगली गेंद जयेश के लिए और दी विकेट। खेलना चाहते थे ऑन साइड में, लेकिन गेंद चली गई पहले बाउंस पर डिक्लेयर जोन में एक रन के लिए। स्ट्राइक इस वक्त चेंज होती हुई संकेत अब पहली मर्तबा सामना करते हुए स्कोर आगे बढ़ता हुआ सिंगल के मदद के साथ नौ तीन विकेटों के नुकसान पर। देखना कितने रनों का लक्ष्य देते अमनेपाड़ा की टीम जय बजरंग भावाले ए के सामने। संकेत के ऊपर अब बहुत कुछ डिपेंड करता है। आशा की आखिरी किरण उम्मीद इस वक्त बल्लेबाजी पर संकेत के रूप में। विकेश की अगली गेंद संकेत के लिए, फुल टॉस गेंद ड्राइव कर दिया पहले बाउंस पर, हल्की सी मिस फील्ड और उसका लाभ मिलता हुआ संकेत को। किस्मत वाले रहे पर संकेत। स्कोर आगे बढ़ता हुआ अब दोहरे अंकों में प्रवेश करता हुआ दस। गेंद अगर एक ही एक्शन में उठाकर अगर गेंदबाज के पास अगर थ्रो करते तो फिर संकेत भी आउट हो सकते थे, क्योंकि काफी क्रीज से वो दूर थे। जैसी हल्की सी मिस फील्ड भी और तेज कदमों के साथ उन्होंने रन को पूरा कर दिया था। हालांकि डेंजर एंड की तरफ वो बढ़ रहे थे। जयेश टू विकेश, बहुत अच्छी गेंद, लेकिन इनफील्ड के ऊपर से खेलने की कोशिश। हो हो बढ़िया running catch, catch of the night.
Vivek enterprises चषक ठेवलंय आमने गावामध्ये. विवेक एंटरप्राइजेस चषक ठेवलंय आमने गावामध्ये. विवेक एंटरप्राइजेसचं नाव कसं ठाणे.
जिल्ह्यामध्ये विवेक इंटरप्राइजेसचं नाव गाजतं ठाणे जिल्ह्यामध्ये.
क्या शॉट खेला था मिड ऑफ के सर के ऊपर से गेंद चली गई थी लॉन्ग ऑफ पर और भागते हुए रनिंग कैच, और इसके साथ विकेट नंबर चार गिरता हुआ जयेश के रूप में। नए बैट्समैन अब अनिकेत आते हुए, लेकिन सामना करे संकेत। जो काम योगेश ने किया था वही काम राहुल ने किया और राहुल ने जो काम किया था वही काम इस वक्त विकेश करते हुए। लेकिन इसके बाद भी और एक और शेष है विकेश टू संकेत। बीट वे बैट्समैन, गेंद चली गई विकेट कीपर के पास। तीन ओवर की समाप्ति के बाद केवल रन बने दस, चार विकेटों के नुकसान पर बैकफुट पर जाती हुई Madan Dattu Jadhav fam team है एमडी स्पोर्ट AMANEPADA। तीन ओवर की समाप्ति के बाद कुल मिलाकर दस रन चार विकेटों के नुकसान पर। हालांकि पिछले मैच का अगर उनका परफॉर्मेंस देखा जाए तो एमडी स्पोर्ट्स का बहुत अच्छा था, लेकिन उसके बाद इस क्वार्टर फाइनल मैच में काफी निराश किया। हालांकि उनके टॉप ऑर्डर के जो बैट्समैन थे गुनेश और रोशन, उसके बाद जयेश ने काफी डॉट गेंदे के लिए कुल मिलाकर दस गेंदों का उन्होंने सामना किया जिसमें केवल चार रन बनाए। चौथे और आखिरी ओवर के लिए टीम के सबसे एक्सपीरियंस खिलाड़ी अनंता केने बैट्समैन अनिकेत के लिए सवाल पूछा ऑफ और आउट। पांचवा विकेट गिरता हुआ आधी टीम इस वक्त डगआउट में जाती हुई। पांच विकेटों के नुकसान पर।
ऑन साइड में खेल दिया, गेंद जारी है मिड ऑन के खिलाड़ी के पास। और थ्रो, अब जाके बैकअप होता हुआ एक से ज्यादा कुछ भी नहीं। स्कोर आगे बढ़ता हुआ 11 रन। अगली गेंद अनंता केने की संकेत के लिए छोड़ दिया पर ऑफ स्टंप के अधिक बार वाइट दिशा से भटकते हुए अब जाके एक्स्ट्रा के रूप में रन मिलते हुए एमडी स्पोर्ट अमनेपाड़ा टीम को स्कोर आगे बढ़ता हुआ 12 के ऊपर। कंट्रोल पुल शॉट, लेकिन कारपेट के सहारे गेंद जारी है काउ कॉर्नर की दिशा पर। दूसरे की कोशिश, विकेट कीपर के पास थ्रो और ये देखिए और थ्रो होता हुआ 3 रनों के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ अब 15 की ऊपर। इन 3 रनों की मदद के साथ 15 के ऊपर जाता हुआ स्कोर। आज के दिन का रात का हम आखिरी मैच देख रहे, बाकी आज का ओपनिंग सेरेमनी का दिन था। पुल कर दिया गेंद जारी डीप स्क्वायर की दिशा पर खिलाड़ियों पर मौजूद है, लेकिन गेंद चली गई डिक्लेयर जोन में एक रन के लिए। छोड़ दिया ऊपर बैट्समैन ने, लेकिन स्टंप को मिस करती हुई वाइट। अब आखिरी ओवर में कहीं ना कहीं रन मिलते हुए अब एमडी स्पोर्ट अमनेपाड़ा टीम को स्कोर आगे बढ़ता हुआ 17 की योग पर। हालांकि 4 ओवर का मुकाबला काफी निराश किया अमनेपाड़ा के टॉप ऑर्डर के जो बैट्समैन थे उन्होंने, जिसमें गुनेश, रोशन, जयेश और रोहन। बीट हुए बैट्समैन, गेंद चली गई विकेट कीपर के पास।
गेंद चली गई मिड विकेट की दिशा पर, खिलाड़ी मौजूद है पर दूसरे की कोशिश हो रही है और बैट्समैन आउट होते हुए। चार ओवर की समाप्ति के बाद कुल मिलाकर रन बने अब अठारह रन और जीतने के लिए 19 रनों की जरूरत रखी है जय बजरंग भावाले ए के सामने।
गावदेवीचा आशीर्वाद जगनदादाच्या हाय शिरावर. भव्य दिव्य आयोजन असा यो पाहिला नाही.
सभी दर्शकों का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है विवेक एंटरप्राइजेस कप 2021 में। रात के ढाई बज गए हैं और अभी भी खेल चल रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ से चार ओवर्स का खेल हो सकता है यदि एमडी स्पोर्ट्स के गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी करते हैं तो, क्योंकि टारगेट ज़्यादा बड़ा नहीं है, मात्र 19 रन बनाने हैं जीतने के लिए इस क्वार्टर फाइनल मैच में। जय बजरंग BBHAWALE A टीम को बहुत ही ज़बरदस्त बॉलिंग देखने को मिली भावाले टीम द्वारा, गजब का प्रदर्शन उनका। एमडी स्पोर्ट्स का प्रदर्शन पहले दो मैचेस में बढ़िया रहा था, लेकिन इस मैच में बल्लेबाजों ने कहीं ना कहीं थोड़ा सा निराश किया।
देखिए, चार ओवर्स में 19 रन भी बचाए जा सकते हैं। यदि भावाले टीम की गेंदबाज चार ओवर्स में 18 रन ही बनाने दे सकते हैं तो क्रिकेट का खेल है, इसमें कुछ भी हो सकता है। एमडी स्पोर्ट्स के पास भी ऐसे गेंदबाज है जो अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं। सलामी बल्लेबाज क्रीज पर पहुंच चुके हैं। बाएं के बैट्समैन योगेश और उनके साथ निखिल। योगेश स्ट्राइक लेने की तैयारी में। पहली गेंद, गेंद घूमती हुई जा रही है डिक्लेयर जोन में, एक रन। इस समय दबंग दीपू अर्थात दीपेश माली इस मैच का लुत्फ उठा रहे हैं यूट्यूब पर और उन्होंने आमनेपाड़ा टीम के संकेत और गुणेश पाटिल को हार्दिक शुभकामनाएं दी है और उनके शुभकामनाओं की जरूरत भी है। पहली गेंद पर सिंगल शॉट एक्स्ट्रा कवर में कैचिंग पोजीशन में फील्डर रखा गया है, जो कि अच्छी सोच कही जा सकती है क्योंकि एक एक रन बचाना है। पहला ओवर यदि किफायती रहता है, विकेट्स निकालते हैं रामकृष्ण तो जरूर कुछ हो सकता है, लेकिन कमजोर गेंद, बहुत ही बढ़िया शॉट, इनसाइड आउट, कवर्स के ऊपर से खेल दिया है, चार रन। बहुत ही सुंदर स्ट्रोक, आला दर्जे का स्ट्रोक निखिल के बल्ले से। यॉर्कर गेंद डालने का प्रयास था वहां पर रामकृष्ण का, लेकिन गेंद बनी फुल टॉस और उसको तब्दील किया चौके में बैट्समैन निखिल ने। स्कोर चार रनों से आगे बढ़ता हुआ पांच पर पहुंच चुका है। चार ओवर्स में केवल उन्नीस रन बनाने हैं। रामकृष्ण एक बार फिर से दाहिने हाथ से ओवर the wicket, कदमों का इस्तेमाल, ओ हो हो हो, क्या कमाल का शॉट है, स्ट्रेट डाउन the ground, छह run, shot of the night, लाजवाब स्ट्रोक, कदमों का इस्तेमाल किया, बिल्कुल गेंद के नजदीक पहुंचे और उसके बाद सीधे बैट से लॉफ्ट कर दिया लॉन्ग ऑफ सीमा रेखा के बाहर छह रनों के लिए। बहुत ही सुंदर, निहायत खूबसूरत स्ट्रोक निखिल के बैट से। इस बार शॉर्ट पिच गेंद पुल कर दिया है, गेंद जा रही है आउटफील्ड में, फील्डर बहुत दूर नजर आ रहे हैं। पहले बाउंस पर फील्ड करते हुए वहां पर खिलाड़ी डीप फॉरवर्ड स्क्वायर लेग की दिशा में, और इससे पहले कि थ्रो पहुंचता विकेट कीपर के पास, दो रन लेने का समय था वहां पर निखिल के पास, तो केवल औपचारिकता अब शेष है। दो रनों से स्कोर तेरह पर पहुंच चुका है, मात्र छह रन दूर है जीत से और सेमीफाइनल में पहुंचने से जय बजरंग BBHAWALE A team.
इसी ग्राउंड पर इस सीजन का पहला टूर्नामेंट उन्होंने जीता, चैंपियंस ट्रॉफी। और आज इस टूर्नामेंट में लाजवाब बल्लेबाजी इस समय, लेकिन कैच, अच्छा कैच लॉन्ग ऑन पर, ऐसे लगा कि शायद ये छक्का जाएगा, हेलीकॉप्टर उड़ाया था, ज्यादा ताकत हालांकि नहीं झोंकी थी और निखिल मैच फिनिश नहीं कर पाए, लेकिन लाजवाब बैटिंग की उन्होंने, अच्छे शॉट्स खेले और अपनी टीम को बिल्कुल जीत के करीब लेकर चले गए हैं। तेरह के स्कोर पर गिरा है पहला विकेट। कहीं ना कहीं ये मैच बहुत ही इंपॉर्टेंट था दोनों टीमों के लिए, क्वार्टर फाइनल मुकाबला है और चार ओवर्स में मुझे लगता है कि पैंतीस चालीस तक स्कोर जाता, पैंतीस तक भी जाता तो एक अलग दबाव बन सकता था सलामी बल्लेबाजों पर, लेकिन ज़्यादा रन्स नहीं बना पाए एमडी स्पोर्ट्स के बल्लेबाज, जिस वजह से अब कोई दबाव नजर नहीं आ रहा है बल्लेबाजों पर। अच्छी गेंद इस बार, अच्छी वापसी, दो बड़े शॉट्स लगने के बाद जरूर वापसी की है रामकृष्ण ने। एक ओवर का खेल यहाँ पर समाप्त होता हुआ, स्कोर तेरह रन एक विकेट के नुकसान पर। बचे हुए तीन ओवर्स में मात्र छह रनों की जरूरत। विवेक एंटरप्राइजेस कप 2021 का क्रेज देखिए कितना है, अभी भी कई दर्शक यहाँ पर खेल का लुत्फ उठा रहे हैं, जबकि अब मैच में कुछ खास बचा नहीं है और मैच का नतीजा कहीं ना कहीं स्पष्ट हो चुका है, लेकिन खेल क्रिकेट का है और फॉर्मेलिटीज भी तो पूरी करनी पड़ती है। नेवर लेकर रोहन तैयार होते हुए, अच्छी गेंद थी, गेंद डिक्लेयर जोन में चली गई है। एक रन जोगेंद्र के बल्ले से, दोनों भी बायात के बल्लेबाज है क्रीज पर योगेश और जोगेंद्र। स्कोर चौदह पर पहुंच चुका है। अब सत्रह गेंदें शेष और जीतने के लिए पांच रनों की जरूरत। कल टूर्नामेंट का दूसरा दिन रहेगा और कल ठीक दोपहर साढ़े तीन बजे खेल की शुरुआत होगी। बढ़िया गेंद अच्छी और करती है, लेकिन उस पर भी एक रन मिलता हुआ। तो कल भी बारह टीमें एक्शन में है और कल भी ओम साई आमने लोनार क्रिकेट एसोसिएशन की टीमें यहाँ पर खेलेंगी। पहला मुकाबला भावेश स्पोर्ट्स किरवली और एदनिका स्पोर्ट्स आमने के बीच में खेला जाएगा। दूसरा मैच आई गावदेवी यवई और बीबी स्पोर्ट्स इताड़े के बीच में। कल का तीसरा मैच जामुलपाड़ा की दो टीमें आमने सामने, श्रीराम स्पोर्ट्स जामुलपाड़ा और किरण स्पोर्ट्स जामुलपाड़ा। कल के चौथे मैच में एनके स्पोर्ट्स खांडोल के सामने चुनौती रहेगी सावराई एलकुंदे की। उसके बाद बापदेव गावदेवी बापगांव और स्वराज इलेवन नांदकर के बीच में मुकाबला रहेगा। कल का पहले राउंड का आखिरी मैच रोशन स्पोर्ट्स मुठवल और ऑर्गेनाइजिंग टीम मावली स्पोर्ट्स आमने के बीच में खेला जाएगा। ये कल के खेल की रूपरेखा है। उसके बाद परसों की जो मैचेस है उसमें हम पीटीसी की टीमों को ज़्यादातर देखेंगे। खरीवली की भी टीम खेलने वाली है यहाँ पर, सरवली भी है।
गोरसई ए टीम भी परसों खेलेगी। इस बार शॉर्ट कवर में धकेल दिया गेंद को और एक तेज सिंगल। बहुत ही बढ़िया तालमेल दोनों भी बल्लेबाजों के बीच में। इस एक रन की बदौलत स्कोर आगे बढ़ता हुआ 16 रन एक विकेट के नुकसान पर, मात्र 19 रनों का लक्ष्य। अगली गेंद बहुत अच्छी गेंद, अपील और आउट। लेग बिफोर विकेट, दूसरा झटका लगता हुआ योगेश के रूप में। स्टंप्स की तरफ रखा था इस बार गेंद को और बैट्समैन कहीं ना कहीं एक लंबा हिट लेना चाहते थे, मैच फिनिश करने की कोशिश कर रहे थे योगेश, लेकिन वो भी मैच को फिनिश नहीं कर पाए। थोड़ा सा और इंतजार यहाँ पर करना पड़ रहा है BBHAWALE के समर्थकों को। स्थिति काफी मजबूत है BBHAWALE टीम की, 16 पर गिरा है ये दूसरा विकेट, मात्र 3 रनों की जरूरत है जीतने के लिए। दूसरे ओवर का खेल प्रगति पर। अच्छी गेंदबाजी की है रोहन ने इस ओवर में, लेकिन बल्लेबाज पर्याप्त स्कोर नहीं खड़ा कर पाए। कहीं ना कहीं 4 ओवर में जैसे मैंने कहा कि 35 के आसपास का भी टोटल होता तो एक अलग सोच रहती बल्लेबाजों की भी, उनके ऊपर भी दबाव रहता। नए बैट्समैन आए हैं सुजीत। शॉर्ट आर्म जैब सीधे फील्डर के पास रन आउट का मौका और उस मौके को बना लिया है विकेट कीपर ने। एक और झटका लगता हुआ, तो वो मैच छोड़ा नहीं है एमडी स्पोर्ट्स AMANEPADA टीम ने, ये देखने को मिलता हुआ अभी भी उनके खिलाड़ी संघर्ष करते हुए, और ये महत्वपूर्ण चीज है। हार जीत तो लगी रहती है, कुछ मैचेस में आपका प्रदर्शन अच्छा नहीं हो पाता है, जैसे कि बल्लेबाजों ने निराश किया इस मैच में, लेकिन बॉलर्स अपना प्रयास जारी रख रहे हैं। खासतौर पर रोहन ने बहुत अच्छी गेंदबाजी की, सिर्फ अपने ओवर में उन्होंने 3 रन खर्च किए और एक सफलता उनको मिली। सुजीत रन आउट हुए, नंबर 4 पर आए थे नए बैट्समैन राहुल, अब क्रीज पर पहुंचते हुए। 12 गेंदें शेष है, जीतने के लिए 3 रनों की अभी भी जरूरत। नेवर लेकर संकेत, सामने है जोगेंद्र। ओ अच्छी गेंद थी, अंदर की तरफ आई थी, लेकिन अंतिम क्षणों में उसको मोड़ दिया है। ऑफ हिज हिप्स। दूसरे का प्रयास, इस बार थोड़ी सी मिसफील्ड हुई और 2 रन पूरे। इसके साथ ही स्कोर्स दोनों भी टीमों के बराबर होते हुए जीतने के लिए अब केवल 1 रन चाहिए जय बजरंग BBHAWALE A टीम को, यानी कि एक ट्रॉफी लागू हो जाएगी। इस बार शफल करते हुए हुक करना चाहते थे, डिक्लेयर जोन में खेलने का प्रयास, लेकिन चूक गए। तो देखिए 19 रन बनाने के लिए भी लगभग तीसरे ओवर का खेल हमें देखने को मिला है। 30-35 रन होते तो ये मैच काफी रोमांचक हो सकता था। एक और डॉट गेंद, और थोड़ा इंतजार, लेकिन BBHAWALE टीम का प्रदर्शन लाजवाब रहा है। उनकी बॉलिंग बढ़िया रही है, उनकी फील्डिंग लाजवाब, बल्लेबाजों ने भी अच्छा कार्य किया, जिस वजह से आज की रात BBHAWALE टीम के नाम। कैच का मौका जरूर था लेकिन मुश्किल अवसर, एक रन पूरा हो गया और इसके साथ ही ये मुकाबला जीत लिया है जय बजरंग BBHAWALE A टीम ने। और इस जीत के साथ ही Vivek Enterprises Cup 2021 के सेमीफाइनल में पहुंचती हुई जय बजरंग BBHAWALE A टीम। हार्दिक हार्दिक अभिनंदन Jai Bajrang BBHAWALE and hard luck tough luck MD Sports AMANEPADA. या सामन्यातील सामनावीर खेळाडू ठरलेला आहे विकेश. 3 धावा त्याने आपल्या षटकामध्ये खर्च केल्या आणि 2 गडी बाद केले. खरं तर, अ, चारही गोलंदाजांनी अफलातून गोलंदाजी केली होती. योगेशने 4 धावा खर्च केल्या होत्या, विकेट त्याला मिळाली नाही. त्यानंतर राहुल आला होता, 3 धावा खर्च केल्या, त्याला देखील विकेट प्राप्त करता आली नाही. विकेशने मात्र त्याचा फायदा उचलला, जो दबाव या दोन गोलंदाजांनी बनवला होता आमनेपाडा टीमच्या फलंदाजांवर. तीन.